This story is about the Vikram and Betaal. The title is Who is the most gentle? ये कहानी विक्रम और बेताल के बारे में है, जिसका शीर्षक है सबसे अधिक कोमल कौन। पिछली कहानी में हमने सुना कि राजा विक्रम के जवाब देने के बाद बेताल फिर से पेड़ पर जाकर उल्टा लटक गया और फिर राजा विक्रम बेताल को पेड़ से उतारकर अपने कंधे पर लादकर आगे बढ़ने लगे। और इस बार भी बेताल ने राजा को एक कहानी सुनाई। बेताल कहता है, बहुत समय पहले की बात है, मगध नाम के देश में एक राजा राज किया करता था जिसका नाम प्रताप सिंह था। राजा इतना बलवान था कि उसकी चर्चा दूर दूर के देशों तक फैली हुई थी। उस राजा की तीन सुंदर बेटियां थीं। तीनों बेटियों के अत्यधिक कोमल होने की वजह से राजा को अक्सर उनकी चिंता लगी रहती थी। राजा की सबसे बड़ी बेटी इतनी कोमल थी कि चांद की रोशनी से ही उसके शरीर पर छाले पड़ जाते थे। दूसरी बेटी को गुलाब के फूल जैसी नाजुक चीज़ के छूने भर से ही चोट लग जाती थी और खून बहने लगता था। तीसरी बेटी के कानों में ज़रा सी भी तेज़ आवाज़ पहुंचते ही उसके हाथ पैर पर छाले पड़ जाते थे। हर कोई उनकी इस कोमलता के बारे में सुनकर हैरान रह जाता था। कई राजकुमार राजा की तीनों बेटियों से शादी करना चाहते थे, लेकिन उनकी कोमलता के बारे में जानकर पीछे हट जाते। राजा को उनकी शादी की चिंता सताने लगी। राजा को लगने लगा कि इस कठोर संसार में उसकी कोमल बेटियां कैसे जी पाएंगी। तब राजा ने फैसला लिया कि वह सबसे पहली बेटी को हर दम छांव में ही रखेंगे, ताकि किसी तरह की रोशनी की वजह से उसके शरीर पर छाले ना पड़ें। राजा ने दूसरी बेटी को हल्के कपड़ों और गहनों के साथ ऐसी जगह रखने का फैसला किया जहां कोई भी चीज़ उससे ना टकराए। राजा ने तीसरी बेटी को ऐसी जगह रखा जहां किसी की भी आवाज़ ना पहुंच पाए। इसी दौरान एक पड़ोस के देश का राजकुमार उनकी कोमलता के बारे में सुनने के बाद मगध देश पहुंच गया। उसने सबसे पहली राजकुमारी को रात में बाहर जाने को कहा, लेकिन जब राजकुमारी ने मना कर दिया तो वो उसे एक खिड़की के पास ले गया जहां चांद की रोशनी पड़ रही थी। चांद की रोशनी राजकुमारी पर पड़ते ही उसके शरीर पर छाले पड़ गए। यह देखकर राजकुमार हैरान रह गया।
इसके बाद उसने दूसरी राजकुमारी के चेहरे को गुलाब के फूल का स्पर्श कराया, जिससे राजकुमारी के चेहरे पर घाव का निशान बन गया। अगले दिन राजकुमार ने सभी लोगों को मसाला कूटने के लिए कहा, जिसकी आवाज़ तीसरी राजकुमारी के कानों तक पहुंचते ही उसके शरीर पर छाले पड़ गए और वो बेहोश हो गई। इतनी कहानी सुनाकर बेताल एकदम चुप हो गया और राजा विक्रम से पूछा, महाराज ये बताइए कि इन तीनों राजकुमारियों में से सबसे अधिक सुकुमारी व कोमल कौन सी है और राजकुमार कौन सी राजकुमारी से विवाह करेगा? सवाल सुनने के बाद भी राजा विक्रम ने कोई जवाब नहीं दिया। गुस्से में बेताल ने कहा, राजन, जवाब पता होने पर भी आप उत्तर नहीं देंगे तो मैं आपका सिर धड़ से अलग कर दूंगा। इतना सुनने के बाद राजा विक्रम बोले, तीसरी राजकुमारी सबसे अधिक सुकुमारी है, क्योंकि बिना कुछ किए ही उसके हाथ पैर पर छाले पड़ रहे थे और वो बेहोश हो रही थी। वो सिर्फ तन से नहीं, मन से भी कोमल है। इसी वजह से राजकुमार सबसे छोटी राजकुमारी से शादी करेगा। जवाब मिलते ही बेताल राजा विक्रम की पीठ से उड़कर फिर से पेड़ पर जाकर लटक जाता है और राजा उसके पीछे पीछे जंगल की ओर भागते हैं। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हम सभी को अपने मन को साफ रखना चाहिए। साफ मन वाले व्यक्ति दूसरों के दुख को समझ सकते हैं। मन की शुद्धता से हम अपने आसपास के लोगों की भावनाओं को समझने में सक्षम होते हैं और उनके साथ संवेदनशीलता से बातचीत कर सकते हैं। कहानी समाप्त। धन्यवाद।